नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर आ रही है, जिसको सुनकर आप बहुत खुश हो जाएँगे। दरअसल ये खबर आ रही है इजराइल से। अब खबर क्या है, आइए विस्तार से बताता हूँ आपको। दोस्तों, दरअसल इजराइल की एक कंपनी है टावर सेमीकंडक्टर। टावर सेमीकंडक्टर ने भारत में निवेश करने के लिए भारत भारत सरकार को एक प्रस्ताव भेजा है कि मैं यहाँ पे एक सेमीकंडक्टर फैक्ट्री खोलना चाहती हूँ। ये प्रस्ताव भारत सरकार के पास आया और इसकी अमाउंट क्या है? अमाउंट है इसकी एट बिलियन डॉलर, यानी अगर इसको रुपए में अगर कन्वर्ट करें तो लगभग सत्तर हज़ार करोड़ रुपए। दोस्तों, इससे बहुत बेरोजगारी दूर हो जाएगी, बहुत रोजगार मिल जाएगा। सत्तर हज़ार करोड़ बहुत बड़ा अमाउंट होता है। सेमीकंडक्टर की दुनिया में भारत वैसे भी अपने पाँव जमाना चाहता है। अब इससे पहले इस, ए, ताइवान की एक कंपनी थी जिससे एक डील होने वाली थी वेदांता कंपनी की, लेकिन वो किसी कारणों से वो रद्द हो गई, तो वो निवेश नहीं आ पाया। लेकिन अब भारत भारत में इजराइल की कंपनी अपने बिजनेस को स्थापित करना चाहती है, तो इसके लिए प्रस्ताव तो आ गया है। हालाँकि इसकी जो बातचीत चल रही थी ये 2022 अक्टूबर से चल रही थी। अपने जो आईटी मिनिस्टर हैं राजीव चंद्रशेखर जी, ये सेमीकंडक्टर कंपनी जो ये टावर सेमीकंडक्टर है उसके सीईओ से इन्होंने मुलाकात अक्टूबर 2023 में करी थी और वो बात चलते चलते अब उस कंपनी ने भारत सरकार के सामने एक प्रस्ताव रखा है कि हम आठ बिलियन डॉलर आपके यहाँ इन्वेस्ट करना चाहते हैं। ये एक इंसेंटिव स्कीम के तहत अपना पैसा लगाएँगे भारत में। हालाँकि भारत सरकार ने अभी इस पे विचार कर रही है, अभी कोई मंजूरी नहीं दी है इसको, इसके लिए, क्योंकि भारत सरकार भी इसमें इसके पहलुओं को देखना चाहती है अच्छे से कि इसमें ऐसा तो नहीं है कुछ हमारे लिए नुकसानदेह चीज़ें हों। सेमीकंडक्टर प्रोजेक्ट जो है ये देश के लिए बहुत ही महत्वाकांक्षी प्रोडक्ट प्रोजेक्ट है मोदी सरकार के लिए। ये इसको बहुत ही आगे ले जाना चाहते हैं और इसमें इसके तहत जो मैन्युफैक्चरिंग करी जाएगी वो 65 नैनोमीटर और 40 नैनोमीटर की चिप का मैन्युफैक्चरिंग करी जाएगी इंडिया में। दोस्तों, भारत की मार्केट बहुत बड़ी मार्केट है, ये हमारी पॉपुलेशन से समझ में आ जाता है। तो कोई भी देश हमसे पीछे नहीं रहना चाहता, सब चाहते हैं कि भारत के साथ बिजनेस को किया जाए। यही कंपनी थी एक टाइम के एक टाइम ऐसा था जब ये हमारे साथ बिजनेस नहीं करना चाहते थे, इनका कोई ऐसा प्लान नहीं था कि ये भारत में इन्वेस्ट करें, लेकिन अब इनको भारत की मार्केट इनको दिख रही है, इसलिए ये अपने पैर यहाँ पे जमाना चाहते हैं। जो यहाँ पे पहले आएगा उसको पूरी मार्केट मिल जाएगी, ये सभी को पता है। अच्छी बात यह है कि इजराइल भारत का एक मित्र देश है, ये बहुत ही अच्छी बात है और भारत के लोग कहीं ना कहीं इजराइल को पसंद भी करते हैं। इजरायली कंपनी के द्वारा ये कदम लेना भारत के लिए बहुत ही अच्छा है, भारत के लोग इसका दिल से स्वागत करेंगे और साथ ही साथ ये भारत के लिए रोजगार भी पैदा करेगी। ये कहीं ना कहीं भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए बहुत ही अच्छी खबर है। अभी दोस्तों जैसे जब इसमें प्रस्ताव को एक्सेप्ट कर लिया जाएगा भारत सरकार के द्वारा तो इसमें फिर थोड़ी सी डेवलपमेंट और होंगी, इसके मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड, प्लांट सेटअप से रिलेटेड। Then मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो और लेकर आऊँगा, तब मैं आपको और चीज़ें बताऊँगा। Thank you. दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।